नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं AkIndia यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम भारतीय संविधान सभा के बारे में बात करेंगे और ये पार्ट थर्ड है। Part-1 और Part-2 की जो आपको वीडियो की लेक्चर है राजनीति शास्त्र से रिलेटेड, जो कि आपकी बिहार पुलिस परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है मिल जाएगा, आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हो जिसमें मैंने भारतीय संविधान विकास के बारे में बताया। और फ्रेंड्स आज की जो ये लेक्चर होने वाली है भारतीय संविधान सभा के बारे में होगा। तो चलिए फटाफट पहले वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इंडियन के लार्जेस्ट जो लर्निंग ऐप है Unacademy में मुझे फॉलो नहीं किया है तो आप जाओ मुझे फॉलो करो। लिंक वहां आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। सिंपली आप गूगल प्ले स्टोर से भी इसे इंस्टॉल कर सकते हो। वहां मैंने सिंपल इंटरेस्ट और रेलवे से रिलेटेड कुछ वीडियोस डाली है। आपकी जो सिंपल इंटरेस्ट की जो आपकी वीडियोज़ है वो आपको एसएससी, आपको रेलवे, आपके बिहार पुलिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने वहाँ बेसिक अप्रोच और ट्रिक मेथड दोनों से बताया, जो कि आपके एग्जामिनेशन में एक दो नंबर जो आते हैं एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछते हैं वो कंफर्म होने वाले हैं। तो चलिए फटाफट पहले वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज जो मैंने बताने जा रहा हूँ भारतीय संविधान सभा उसके बारे में। फ्रेंड्स जो मैंने Part-2 में इसके कुछ हिस्सा मैंने आप सभी के साथ शेयर किया था, लेकिन आप सभी के साथ मैं फिर से जो आज की मैंने जैसे आपने थंबनेल देखा है भारतीय संविधान सभा, तो मैं आज आपके साथ पूरी प्रॉपर वे में फिर से शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आपने Part-2 देखा है तो आप इस वीडियो को थोड़ा स्किप करके आगे भी बढ़ सकते हो, और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप देख लो और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी Part-1 और Part-2 की, आप वहाँ से इस वीडियो को भी देख सकते हो। वीडियो 15 से 20 मिनट की हो सकती है, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप बिहार पुलिस के एग्जामिनेशन देना है आपको, अगर पॉलिटिकल साइंस आपने अपने चैप्टर लिया है तो ही आप इस वीडियो को देखना, वरना आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि पॉलिटिकल साइंस आपको मैं पूरा टॉपिक्स वाइज जो है आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो विदाउट एनी कॉस्ट आप सभी ये जो है आप वीडियो को लास्ट तक ही देखना, तभी जाकर के आपकी कोई बेनिफिट होगी। तो चलिए फटाफट बिना ज़्यादा बातें ना करते हुए, काम ज़्यादा करते हुए आगे देखते हैं। जो भारतीय संविधान सभा में पहली जो आपकी टॉपिक है, जो पॉइंट है, जो कि इंपॉर्टेंट है, भारतीय संविधान सभा का जो गठन है कैबिनेट मिशन के अनुशंसा पर किया गया। बहुत ही वीवीआई है, इसे आप अपने नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हो। पहले आप कॉपी और पेन ले लेना, जो आपको इंपॉर्टेंट मैं बताऊं उसे आप नोट डाउन कर लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन के बारे में मैं आप सभी से बस चर्चा करूंगा, ठीक है। तो जैसे देखो इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आपके बनते हैं कि कैबिनेट मिशन जो है वो किसके अनुशंसा पे भारत आई थी, तो वो जो है भारतीय संविधान का जो गठन हुआ था कैबिनेट मिशन के अनुशंसा पे आया था। भारतीय संविधान सभा का जो देखो जो भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ किसके अनुशंसा पर हुआ था, तो कैबिनेट मिशन के अनुशंसा पे आपका हुआ था। आगे बढ़ते हैं, संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, 389 निर्धारित की गई थी। कितनी निर्धारित की गई थी, 389 जो है संख्या निर्धारित की गई थी, जिसमें 292 ब्रिटिश प्रांतों से, 93 देशी रियासतों से और जो 4 थे आपके कमिश्नर क्षेत्रों से प्रतिनिधित्व शामिल थे। आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है, मिशन का योजना अनुसार ब्रिटिश प्रांतों एवं कमिश्नर क्षेत्रों के कुल 296 सदस्यों के लिए जुलाई 1946 में चुनाव हुआ।
इसके लिए जो चुनाव हुआ था फ्रेंड, ये चुनाव भी यहाँ करवाया गया था, 1946 में इसका चुनाव भी हुआ था। ये दो सौ बानवे और ये चार सीटों के लिए आपकी जो थी इसके लिए चुनाव करवाया गया था। और तिरानवे जो थे देसी रियासत जितने भी थे वहाँ से ये लोग आए थे। तो जो दो सौ बानवे और चार जो कमिश्नरी क्षेत्र उसके प्रतिनिधित्व करने वाले थे तो उनके लिए चुनाव करवाया गया, जिसमें कांग्रेस ने 208, मुस्लिम लीग ने तिहत्तर एवं uni unionist party, unionist Muslim, unionist schedule caste, Krishak Praja party, Sikh party, Samyavadi और अछूत जाति पार्टी ने एक एक तथा स्वतंत्र उम्मीदवार ने आठ स्थान प्राप्त किए थे। तो ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, लेकिन हाँ ये जो इंपॉर्टेंट बहुत ही रहने वाली है, काउंसिल चैम्बर जो थे, ठीक है, काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन दिल्ली में 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई। इस सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया। मुस्लिम लीग ने इस सभा का बहिष्कार किया और पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा की मांग की। अब देखो फ्रेंड्स, ये जो काउंसिल चैम्बर है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछे जा चुके हैं कि जो आपकी जो पहली संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुआ था वो कहाँ हुआ था। तो वो काउंसिल चैम्बर के, काउंसिल चैम्बर कहाँ की, पुस्तकालय भवन में। कहाँ, तो दिल्ली में। कब, तो 9 दिसंबर को हुआ था। 9 दिसंबर 1946 को अब इस संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। तो ये एक लाइन आप इसे भी नोट डाउन कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। इन्हें अस्थायी सदस्य क्यों चुना गया था? इन्हें इसलिए चुना गया था कि ये जो स-, जो सभा थी उसमें सबसे ये बुजुर्ग इंसान थे, इसीलिए डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बना दिया गया था, क्योंकि उस टाइम उन किसी को पता नहीं था कि किसे अस्थायी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जाए। लेकिन बाद में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बदल करके राजेंद्र प्रसाद को बना दिया गया था। फिर मुस्लिम लीग ने इसकी बहिष्कार किया और पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान का मांग किया। तो ये council chamber, doctor Sachchidanand Sinha और 9 दिसंबर 1946 को अपने दिमाग में बैठा लेना आपके लिए बहुत ही बिहार पुलिस के लिए इंपॉर्टेंट है। अब आगे बात आते हैं संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया गया था। आगे कहता है संविधान सभा के सदस्यों द्वारा 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया गया। अब देखो जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो था, यहाँ पर आप देख रहे हो, इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। कब? 11 दिसंबर 1946 को। क्वेश्चन ऐसे आते हैं फ्रेंड्स, आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। क्वेश्चन इससे भी रिलेटेड एक आती है कि सबसे पहले जो राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा को अध्यक्ष बनाया गया था अस्थायी रूप से, वो कब बनाया गया था, यानी कि उसमें छोटा डेट पूछता है। तो 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था।
आगे आती है बात, संविधान सभा की कार्यवाही 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव के साथ प्रारंभ हुआ, जिसे 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को अंगीकृत किया गया। अब देखो फ्रेंड्स, ये दो डेट है। संविधान सभा की पहली कार्यवाही कब स्टार्ट हुई? तो 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। किसने ने स्टार्ट किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने अपनी उद्देश्य प्रस्ताव को साथ जो है वो संविधान सभा की पहली बैठक को जो हुआ था उसे जो है प्रारंभ किया था और 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये जो था आपकी पूरी अंगीकृत कर ली गई थी। फ्रेंड्स, उसके बाद बात आती है कि 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन योजना के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन किया गया और इसकी संख्या 324 नियत की गई। ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे मैं आप सभी को बताऊंगा, नोट डाउन किसे आपको करनी है, क्यों जो भी आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, जिधर से क्वेश्चन आपको बन सकते हैं। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं। देश विभाजन के पश्चात 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा की बैठक बुलाई गई, जिसमें कुल दो सौ निन्यानवे सदस्य थे और इनमें से दो सौ उनतीस सदस्य विभिन्न प्रांतों से एवं 70 सदस्य देशी रियासत के थे। सभा के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव ने अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव। और बी एन राव ने ही अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया था। क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स एग्जामिनेशन में कि जो संविधान का पहला प्रारूप था वो कब तैयार हुआ था और किन्होंने तैयार किया था? तो किन्होंने तैयार किया था? तो बी एन राव ने तैयार किया था। और कब हुआ था? तो अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा का पहला प्रारूप जो था वो तैयार किया गया था। अब बात आती है 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक प्रारूप समिति का गठन किया। सभा में अंबेडकर का निर्वाचन मुस्लिम लीग की सहायता से बंगाल से हुआ था। अब देखो क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स, ये भी इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, कि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे तो वो कहाँ से निर्वाचित होकर के संविधान सभा में आए थे? तो वो बंगाल से निर्वाचित होकर के आए थे। और अंबेडकर का निर्वाचन मुस्लिम लीग की सहायता से हुआ था, कहाँ से? बंगाल से। तो इसे भी आप अपने दिमाग में बैठा लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी फैक्ट। आगे आती है, प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी, जो थे पहला डॉक्टर अंबेडकर, दूसरा एन गोपाल स्वामी अयंगर, तीसरा थे अलादी कृष्ण कृष्ण स्वामी अय्यर, चौथा कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, पांचवा जो थे वो सैयद मोहम्मद सदुल्ला थे, छठा थे एन माधवराव, आपकी जो उनका जो एक और नाम था बी एल मित्र के साथ थे वो, बी एल मित्र के स्थान पर थे वो। सातवां थे डी पी खेतान, इनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णाचारी को उनके स्थान पर रखा गया था। तो प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या पूछते हैं कि ना कि इसमें से पूछता है कि कौन थे, ठीक है। तो आपको पूछते कभी कभी कि कभी कभी पूछते हैं ऐसे कि प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो इसमें सात थे। और फ्रेंड्स कभी ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि इनमें से कौन जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष या जो सदस्य थे वो नहीं थे, तो कुछ चार नाम दे दिए जाएंगे और उनमें से सात में से कोई एक नाम रहेगा जो कि आपका आंसर होगा।
कि इनमें से कौन जो थे सदस्य थे, तो बाकी तीन जो हो गए इरिलेवेंट होंगे आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो उसको आपको कैंसिल आउट करके जो इसमें से सात होगा उसको आपको देना है उधर आंसर, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। अब देखो आगे बात करते हैं, प्रारूप समिति ने संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के बाद 21 फरवरी 1948 को अपना रिपोर्ट संविधान सभा में पेश किया। अब देखो फ्रेंड्स, ये भी इंपॉर्टेंट है डेट, 21 फरवरी 1948 को अपनी रिपोर्ट जो है संविधान सभा में पेश किया था। कौन? तो प्रारूप समिति ने। अब देखो फ्रेंड्स, आगे बात आती है संविधान सभा में संविधान का प्रथम वाचन 4 नवंबर से लेकर के 9 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला था। आगे कहता है संविधान सभा का दूसरा वाचन जिसे खंडस विचरण विचारण कहते थे 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारंभ हुआ और 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक चला। तीसरा जो वाचन हुआ था वो हुआ था 17 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रारंभ हुआ और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक समाप्त हो गया। इसी तारीख को यह घोषणा हुई कि संविधान पारित हो गया। नागरिकता, अंतःकालीन संसद और अस्थायी और संक्रमणकालीन उपबंध आदि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रभावी हो गए। कुछ कुछ धारा थे जो कि आपके 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से ही प्रभावी हो गए थे। इस तारीख को भारत के लोगों ने संविधान को अंगीकृत कर लिया था, अधिनियमित और आत्मसमर्पित किया था। और इस तारीख को 15 अनुच्छेद जो थे प्रभावी हुए थे। आपके एग्जामिनेशन में अनुच्छेद इंपॉर्टेंट नहीं है कि कौन-कौन से अनुच्छेद आपको उस दिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रभावी हुए थे, लेकिन ये पूछता है कि कितने अनुच्छेद थे उस टाइम जो प्रभावी हुए थे, तो वो 15 थे। तो 15 में कौन-कौन थे? 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 366, 367, 372, 380, 388, 391, 392 और 393 जो थे आपको प्रभावी हुए थे। अब देखो फ्रेंड्स, आगे बात आती है संविधान के शेष उपबंध 26 नवंबर सॉरी 26 जनवरी 1950 को प्रभावी हुए थे और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रभावी कितना हुआ था तो 15, और 26 जनवरी 1950 को आपके जितने भी और भी आपके उपबंध बने थे, शेष उपबंध यानी कि जितने भी और अनुच्छेद थे वो आपको प्रभावी हो गए थे। तो इस तारीख को संविधान के जो प्रारंभ की तारीख कहा गया कि इसी दिन जो था आपकी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आपके संविधान का प्रारंभ माना गया और इसी तारीख को आपको संविधान जो है स्टार्ट हो गया था, हमारे देश में जो भी कानून थे वो लागू हो गए थे। इस पर हस्ताक्षर 24 जनवरी को ही किए गए थे और उसी दिन संविधान सभा का अंतम, अंतिम जो बैठक था हुआ था। अब देखो फ्रेंड्स, आपकी जो संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो पहली बैठक जो हुई थी आपको 9 दिसंबर 1946 को, और आखिरी जो बैठक हुई थी वो कब हुई थी, आखिरी बैठक जो थी आपकी 24 जनवरी 1950 को, ठीक है। 24 जनवरी 1950 को जो है आपकी आखिरी बैठक हुई थी और 26 जनवरी से आपकी जो जितने भी अनुच्छेद थे वो लागू कर दिए गए, आपके पूरे जितने कानून थे वो लागू कर दिए गए। अब फ्रेंड्स बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
संविधान सभा में कुछ समितियाँ थे और उनके अध्यक्ष थे, ठीक है। तो आप जरा इनको देख लेते हैं। देखो समिति इधर हो गया आपके, अध्यक्ष इधर हो गए। अब समिति में कौन कौन से थे समिति? नियम, नियम समिति, नियम समिति का अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। संचालन समिति के भी अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। वित्त एवं कर्मचारी समिति के कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति के कौन थे? भीमराव अंबेडकर। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रारूप समिति और वित्त एवं कर्मचारी समिति। तो फ्रेंड्स आपको ये जो जितने भी समितियां हैं इनको याद रखना होगा, क्योंकि इधर से एक नंबर जो है आपको आसानी से बन जाएंगे, ठीक है। तो सलाहकार समिति कौन थे? सरदार पटेल थे, जिसमें आपको तीन चार कुछ इनके पार्टीशन बना दिए गए थे कि इसमें सलाहकार समिति के अंतर्गत जिसमें मूल अधिकार उप समिति थी, अल्पसंख्यक उप समिति थे, पूर्वोत्तर सीमा जनजाति क्षेत्र के उप समिति थी। ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन प्रारूप समिति और वित्त एवं कर्मचारी समिति बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको ज़रा देख लीजिएगा, ठीक है। और बाकी इसमें देखो आपकी जो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको दिया जा रहा है, यहाँ देखो झंडा समिति, प्रांतीय समिति, संघ संविधान समिति, राज्य समिति, ये जो है आपको एक दो तीन चार, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रांतीय संविधान समिति समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सरदार पटेल। झंडा समिति के कौन थे? जेबी कृपलानी। संघ संविधान समिति के कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। राज्य समिति के कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। कार्य संचालन समिति के कौन थे? कन्हैयालाल मुंशी। कच्चा प्रारूप समिति कौन थे? बेनेगल नरसिम्हा राव थे। तो फ्रेंड्स ये हो गए कुछ इसके समितियों के अध्यक्ष और उनके नाम, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात आती है आगे कि जो अंगीकृत संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। जब संविधान को अंगीकृत किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो उस टाइम उस पर कितने अनुच्छेद थे? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूची थी। वर्तमान में संविधान में कुल चार सौ चौवालीस, चार सौ चौवालीस अनुच्छेद हैं, क्रमानुसार तीन सौ पंचानवे, ठीक है, जो तीन सौ पंचानवे थे इसे बढ़ा करके कितने कर दिए गए? चार सौ चौवालीस, जिसमें 25 भाग बना दिए गए थे। पहले कितने थे? 22 भाग थे, और जो 8 अनुसूची थी उसे 12 कर दिया गया। अब फिर से समझ, इसे, इसे फिर से समझते हैं। पहले कितना था? तीन सौ पंचानवे, अब कितना हो गया? चार सौ चौवालीस। पहले कितने 22 भाग थी, अब कितनी भाग होगी? 25 भाग हो गई। पहले कितनी अनुसूची थी? 8, और अब कितनी होगी? 12 अनुसूची, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखो, अब यहाँ आता है जयप्रकाश नारायण का नाम। जयप्रकाश नारायण एवं तेज बहादुर सप्रू ने स्वास्थ्य कारणों के आधार पर संविधान सभा की सदस्यता को अस्वीकार कर दिया था और इस संविधान सभा के अनुसूचित जाति और जनजाति के कुल 33 व 12 महिलाएं सदस्यों का अपना योगदान दिया था। यानी कि टोटल आपके कितने लोग हो गए यहाँ पर? 45 लोग जो थे, जिसमें आपके जो थे 33 जो थे पुरुष थे और 12 जो महिला सदस्य ने अपना योगदान दिया था। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे आप सभी से भारतीय संविधान के स्रोत के बारे में बात करेंगे कि जो भारतीय संविधान के स्रोत है वो कहाँ कहाँ से आपके कौन सी जो संविधान का स्रोत है कहाँ से लिया गया, इसके बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, जो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब का आइकन दिख रहा है वहाँ से AkIndia को सब्सक्राइब कर लो। और आगे इसी तरह बिहार पुलिस की प्रिपरेशन करने के लिए, पॉलिटिकल साइंस की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें कि अगर जब भी कोई वीडियो मैं डालता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए और आप देख सको। और इस वीडियो को आप पसंद करते हो तो इस वीडियो को तो लाइक करोगे ही करोगे, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। पसंद आती है तो ज़रूर कुछ ना कुछ आपके दिमाग में मेरे लिए बात चल रहा होगा, तो जो भी बातें हैं आपको आपके दिमाग के अंदर वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है, क्या मैं आगे बनाऊंगा या नहीं बनाऊंगा, ऐसा कुछ भी हो तो आप प्लीज़ मुझे बता देना, ठीक है। मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।